जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। स्काई कंट्रोल और स्काई सेबर कौन सबसे Best?
ये तो हमें भी जानना है भाई। तो चलिए दोस्तों अपना डायरेक्टली वीडियो ही स्टार्ट करते हैं।
हम्म
लास्ट में हम आपके साथ जरूर बात करेंगे, वीडियो लास्ट तक जरूर देखना और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा, रिक्वेस्ट करते हैं आपको।
और चैनल पर पहली बार आए और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदी नॉलेज शो में। तो दोस्तों, आखिरकार भारत को एक ऐसा हथियार ऑफर हुआ है जो कि अभी तक भारत के पास शायद नहीं था, और इसकी ज़रूरत हमें इस समय सबसे ज़्यादा है, क्योंकि जो हमारे पड़ोसी देश है चीन और पाकिस्तान, ये तुर्की के साथ मिलकर भारत के खिलाफ एक खास तरीके का जाल बुनने में जुटे हुए हैं, और ये है ड्रोन का जाल। दरअसल इन देशों को पता चल चुका है कि भारत का जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो इस वक्त मजबूत होता जा रहा है। हमारे पास एस फोर हंड्रेड के सिस्टम हैं जिन्हें हमने तैनात कर दिया है, और जो बी एम डी है यानी कि बैलिस्टिक मिसाइल शील्ड, जो कि भारत में पूरी तरीके से तैनात होते ही भारत को एक बैलिस्टिक मिसाइल प्रूफ कंट्री बना देगा, इसकी तैनाती शुरू हो भी चुकी है। उसके बाद तो ये भारत पर ना तो लड़ाकू विमान से, ना ही क्रूज मिसाइल से, ना ही बैलिस्टिक मिसाइल से और ना ही बड़े ड्रोन से भारत पर हमला कर पाएंगे, क्योंकि भारत, भारत ये सीमा में घुसने से कई किलोमीटर पहले ही इन्हें मारकर गिरा देगा। ऐसे में इन्होंने जाल बुना है छोटे ड्रोन का, क्योंकि छोटे ड्रोन पकड़ने में बहुत मुश्किल होते हैं। एडवांस से एडवांस रडार सिस्टम को ये चकमा दे सकते हैं, और छोटा पैकेट बड़ा धमाका इन्हें कहा जाता है, यानी कि साइज भले ही छोटा हो लेकिन काम बहुत बड़ा कर जाते हैं। हाल ही में अर्मेनिया अजरबैजान युद्ध में हमने देखा, और इस वक्त रूस यूक्रेन युद्ध में हम इनका जलवा देख रहे हैं। और इसीलिए भारत का जो डिफेंस है, भारत का जो सुरक्षा कवच है, उसे तोड़ने के लिए तुर्की और चीन दोनों मिलकर पाकिस्तान को छोटे ड्रोन प्रोवाइड करा रहे हैं। और इसी से बचने के लिए भारत को एक ऐसा डिफेंस सिस्टम चाहिए जिसका काम सिर्फ हो ड्रोन मारना, यानी कि वो स्पेशलाइज हो ड्रोन मारने का, और वो भारत को अब मिलता दिख रहा है। दरअसल पोलैंड की एक बहुत ही खास कंपनी है जिसका नाम है एडवांस प्रोटेक्शन सिस्टम। इन्होंने भारत के सामने अपना एक sky control air defence system offer किया है, और इसकी सबसे खास बात पता है क्या है कि ये ड्रोन को तो मारकर गिरा ही देता है, साथ ही जो लो फ्लाइंग ऑब्जेक्ट होते हैं, यानी कि अगर कोई आतंकी भारत में पैराशूट का इस्तेमाल करके आता है या फिर पैराग्लाइडर, स्क्रीन पर आप देखें ये होता है पैराग्लाइडर, इसका इस्तेमाल करके सीमा पार करने की कोशिश करता है, जैसा कि हाल ही में हुआ है हमास युद्ध में। सात अक्टूबर को जब हमास ने इसराइल पर युद्ध किया तो उस वक्त तमाम डिफेंस सिस्टम को चकमा कैसे दिया गया? इन्हीं पैराग्लाइडर की मदद से हमास ने इसराइल की सीमा पार करी और वहां पर घुसकर सैकड़ों लोगों को बंधक बनाया, और फिर उसके बाद आसानी से अपनी सीमा में वापस यानी कि गाजा में लौट गए। ऐसे में ये स्काई कंट्रोल सिस्टम इस प्रकार के जो जुगाड़ होते हैं, यानी कि कोई पैराशूट का इस्तेमाल कर रहा है, कोई पैराग्लाइडर का यूज़ कर रहा है, इन जुगाड़ों को भी धराशायी कर सकता है। और जो एडवांस से एडवांस ड्रोन होता है, चाहे वो बहुत ही लो फ्लाई कर रहा हो या फिर हाई फ्लाई भी कर रहा हो, कितना हाई, तीन किलोमीटर की ऊंचाई तक। जी हाँ, कोई ऑब्जेक्ट तीन किलोमीटर ऊपर आसमान में उड़ रहा है। और सबसे खास बात, ये सिस्टम बहुत ही ज़्यादा कॉम्पैक्ट है। दो से तीन सैनिक मिलकर भी इसे आसानी से कहीं भी सेटअप कर सकते हैं और कुछ ही मिनटों में ये रेडी टू फायर हो जाता है। लेकिन जैसा इसका साइज है काफ़ी कॉम्पैक्ट, इसकी कीमत कम है, उसी हिसाब से इसकी रेंज भी अच्छी है, करीबन पाँच किलोमीटर की ये रेंज दे देता है आपको। ये काफ़ी शानदार है इस कैटेगरी के डिफेंस सिस्टम के लिए। लेकिन अगर आपको रेंज ज़्यादा चाहिए तो उसका इलाज भी पोलैंड के पास है। दरअसल पोलैंड के पास इसी का एक बड़ा भाई है जिसका नाम है स्काई सेबर। स्काई सेबर की खासियत यह है कि उसकी रेंज सौ किलोमीटर प्लस है, लेकिन दिक्कत यह है कि वो कॉम्पैक्ट नहीं है, उसका साइज बहुत बड़ा है, लगभग दस टायर वाला ट्रक चाहिए आपको उसे माउंट करने के लिए। इसके अलावा उसे एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, वो भी अनडिटेक्टेड होते हुए, बहुत मुश्किल है। जंगल में छुपाना बहुत मुश्किल है क्योंकि उसका साइज इनॉर्मस है। इसीलिए भारत के लिए सही होगा स्काई कंट्रोल। छोटा साइज है, कुछ सैनिक मिलकर इसे कहीं भी सेटअप कर सकते हैं और इसकी तैनाती आप टैक्टिकल तौर पर कर सकते हैं, यानी कि जहां से ड्रोन ज़्यादा आते हैं उन एरिया में आप इसे तैनात कर सकते हैं। यानी कि ये भारत के लिए बेटर ऑप्शन होगा स्काई सेबर के मुकाबले। हालांकि आपको बता दूं, स्काई सेबर पोलैंड ने अकेले नहीं बनाया है। दरअसल स्काई सेबर को पोलैंड ने ब्रिटेन के साथ मिलकर बनाया है और ब्रिटेन इसे लैंड सेप्टर कहता है। हालांकि अगर भारत को ये चाहिए होगा तो ब्रिटेन भी देने में कोई हिचकिचाएगा नहीं, भारत को मिल जाएगा। लेकिन फिलहाल बताया जा रहा है कि भारत का जो झुकाव है वो स्काई कंट्रोल की तरफ ज्यादा है। हालांकि आप मुझे comment करके बताइए कि आपके हिसाब से भारत के लिए स्काई कंट्रोल ठीक होगा या फिर sky sabre.
So thank you दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। हाँ, हमें जो ड्रोन, इसको हम एंटी ड्रोन भी बोल सकते हैं, जो Sky sabre and sky control है उसको हम anti, anti drone anti missile भी बोल सकते हैं।
हम्म।
रीजन यही है कि हमारे पास एस फोर हंड्रेड भी है, जो उसकी जो साइज है वो तो बहुत ही बड़ी है, उसे पूरे ट्रक में लोड करनी पड़ती है और वो तो कहीं से भी दिख सकता है। तो मेरे हिसाब से जो स्काई सेबर है उसको स्काई सेबर बोला जाता है और स्काई कंट्रोलर जो है वो छोटा होता है, जिसको बिल्कुल
हम्म, और वो सिस्टम हाँ छोटा होता है और मतलब दो तीन मतलब वो ऑफिसर होते हैं वो उसको हैंडल कर सकते हैं मतलब।
आराम से हैंडल कर सकते हो। उसको हैंडल करने के लिए तो पूरा एक टीम लगता है।
हम्म हम्म।
<laughs> तो ये भी है, तो स्काई कंट्रोल बेटर है, लेकिन हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए क्योंकि पाकिस्तान, चाइना ऐसे बड़े ये जो कंट्री है वो कभी सुधरने वाले कंट्री नहीं है, तो हमें उसको भी ध्यान में रखना चाहिए। हालांकि जो क- स्काई सेबर है प्राइस के हिसाब से देखने जाए तो वो थोड़ा महंगा पड़ेगा वैसे भी, लेकिन ये भी हो सकता है ना कि स्काई कंट्रोल जो है उसकी साइज भी कम है, पैसे भी कम है, तो हम उसको बड़ी तादाद में रख सकते हैं। और दूसरी बात है कि दो तीन हमारे जो फौजी है वो उसको कंट्रोल कर सकते हैं और कहीं पे भी ले जा सकते हैं, क्योंकि उसको लाने के लिए तो पूरा लोड करना पड़ेगा ना, तो ये भी एक चीज हो सकती है। तो और खास करके पाकिस्तान तो हर बार, चलो ये तो ड्रोन से हमला तो पाकिस्तान ने अब तक तो नहीं किया है, लेकिन एक चीज कर रहा है।
हम्म। हाँ, लेकिन ये वीडियो में बोला ना कि ये तुर्की और चाइना उनको दे रहे हैं ड्रोन छोटे छोटे, और बोल रहे हैं कि आप मतलब यूज करो ऐसा।
हम्म। हम्म। हाँ तो ये देखो वो- वैसे भी वो लोग है ना, ये ड्रग्स मामले में ड्रोन का यूज तो कर ही रहे हैं।
हम्म हाँ।
एक अ, करीबन दो महीने पहले या तीन दो ही महीने हुए होंगे, एक न्यूज आई थी जिसमें ड्रोन के माध्यम से उन लोगों ने ड्रग्स जो है इस पार भिजवाई थी, और वो तो पूरा ड्रोन जो है यही जो हमारा सिस्टम है उन सिस्टम ने उसको नष्ट किया था और वो ड्रोन को पकड़ा था।
हम्म। हाँ। तो हम्म। हम्म।
तो इसीलिए पाकिस्तान बोल रहा है कि भाई उसके बाद तो सिस्टम है तो कुछ करना पड़ेगा।
हम्म और हाँ, और ये मतलब ये सिस- मतलब स्काई कंट्रोल है वो मतलब जहां से ड्रोन मतलब ज्यादा आ रहे हैं वो वो जगह पर लाकर भी उसका यूज कर सकते हैं ऐसा।
क्योंकि देखो उसको क्या है कि देखो ड्रोन जो होते एक ही साथ में तादाद में लाट बहुत सारे ड्रोन एक साथ उड़ाया जाए तो हो सकता है कि जो सिस्टम होती है उसकी पकड़ में ना आए, लेकिन वो तो मुश्किल है, वो तो कर नहीं सकते।
हम्म। हम्म।
तो उस वजह से जो स्काई कंट्रोलर है वो भी ठीक रहेगा। देखो ये डिफेंस का मामला है, वैसे भी इसमें हमारी राय आपकी राय नहीं चलेगी दोस्तों, लेकिन हम सिर्फ बोल सकते हैं कि भाई ये ठीक है, हम इस वजह से बोल सकते हैं क्योंकि प्राइस में कम होगा, छोटा होगा, ले जाने में दिक्कत नहीं, हाँ ऑपरेट करना वो हमसे बेहतर तो हमारी जो सिक्योरिटी जो हमारी जो फौज है वो अच्छे से जानती है, तो वो जो भी करेगी वो सही करेगी।
हम्म। मतलब ऑपरेट करना इजी होगा ऐसे।
लेकिन भारत का झुकाव जो है स्काई कंट्रोलर की ओर ज्यादा है, तो मेरे हिसाब से वो भी सही रहेगा।
हम्म।
लेकिन दोस्तों ये जो वीडियो थी इसमें आपने स्काई कंट्रोल एंड जो स्काई सेबर के बारे में थोड़ा बहुत पहचान आपको मिली, थोड़ी बहुत जानकारी मिली।
Sky सेबर।
लेकिन मैं चाहूंगा कि दोस्तों इसके अलावा आप गूगल में जरूर जाइएगा। क्यों? क्योंकि आपको एज ए एजुकेशन तौर पे पूरी डिटेल में जानकारी होनी जरूरी है। तो आपको गूगल में जाके दोनों के बारे में थोड़ा डिटेल में पढ़ लीजिएगा ताकि आपको और भी जानकारी मिल सके। लेकिन अभी जिस हिसाब से न्यूज थी वो तो सिर्फ डिफरेंट था कि कौन सा सही है कौन सा सही नहीं हो सकता, लेकिन पूरी डिटेल में एज ए टेक्नोलॉजी वाइज आप पता आपको गूगल में जाने के बाद ही चलेगा। तो वीडियो को दोस्तों यहाँ पे हम समाप्त करना चाहेंगे, फिलहाल हम आपसे विदाई लेंगे, मिलते हैं और एक नए वीडियो में आपके साथ। टिल देन, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।